Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NMC की वेबसाइट पर seats को लेकर NMC ने एक नोटिस डाला है जिसमें यह कहा गया है कि यूजी व पीजी की seats 2022 में थी, वही 21-22 में रहेंगी। तो इस सर्कुलर को देखकर काफ़ी स्टूडेंट टेंशन में हैं कि क्या इस साल के लिए seats इंक्रीज हो रही हैं या नहीं होगी, ये सभी सोच रहे हैं। तो इस सर्कुलर के बारे में मैं आपको ब्रीफ से समझा देता हूं कि ये ऐसा इसमें क्यों कहा गया है। NMC में अलग-अलग बोर्ड हैं और ये circular medical assessment and rating board द्वारा जारी किया गया है, जिसका काम होता है medical college का इंस्पेक्शन करना, अप्रूवल देना और seat इंक्रीज करना। अब जो NMC की वेबसाइट पर जब हम सभी medical college की अप्रूवल के बारे में देखते हैं तो इसमें कहीं-कहीं अप्रूवल में लिखा गया है कि 2021 लिखा गया है अप्रूवल के लिए, मतलब कि इसको 2021 के लिए इस कॉलेज को इतनी सीटों की परमिशन मिली थी। अब इस सर्कुलर में ये कहा गया है कि जो ये 2021 के लिए परमिशन थी, ये परमिशन सेम 21-22 में भी रहेगी। और सर्कुलर में ये भी कहा गया है कि बढ़ी हुई सीटें वेबसाइट पर रिफ्लेक्ट हो जाएंगी। मैंने पहले भी वीडियो बनाकर बताया था कि इस साल के लिए तकरीबन, अ, 5000 से 5500 तक seat, अ, इंक्रीज हुई हैं, जिनमें 3500 के नियर बाई government seats हैं। तो इस सर्कुलर को देखकर ज़रा भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। इसमें यही कहा गया है कि जो वेबसाइट पर लिप-, रिफ्लेक्ट हो रहा है 2021, जो सीटें इसके लिए हो रही हैं वो 21-22 में भी रहेंगी। इसके बाद में जो बढ़ी हुई सीटें हैं वो तो रहेंगी ही। तो इस साल के लिए बढ़ी हुई सीटें हमें counseling के seat मैट्रिक्स में देखने को ज़रूर मिलेंगी। कोई भी स्टूडेंट इस टेंशन में ना रहे कि इस साल सीटें बढ़ी हुई हमें मिलेंगी या नहीं, इस साल अवश्य ही सीटें बढ़ी हुई मिलेंगी। तो ये इस नोटिस के बारे में एक जानकारी थी। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।